नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। टाटा स्टील ने दूसरी तिमाही के नतीजे जस्ट अभी अनाउंस कर दिए हैं, जो कि मार्केट बंद होने के बाद आए हैं। तो इस वीडियो में लगातार बने रहिए, देखते हैं कैसे नतीजे आए हैं। तो देखिए, टाइम वेस्ट किए बिना आते हैं सीधा कंपनी के कंसोलिडेटेड यानी समेकित नतीजों की शीट पे, जिसमें अमाउंट सारा इन्होंने करोड़ों में दिखाया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट और है, अगर आप चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो भी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो देखिए, ये कॉलम पिछले तिमाही के नतीजों का है, यानी Q1 का जून 22 तक का और ये सितंबर 22 तक का लेटेस्ट तिमाही का है। सबसे पहले टोटल इनकम देखते हैं, जो कि अलग अलग सेगमेंट से आई है। तिरसठ हज़ार छः सौ अट्ठानवे करोड़ के सामने देखिए इनकम गिर कर आई है साठ हज़ार दो सौ छः करोड़ की। तो ये संकेत अच्छा नहीं है, क्योंकि कंपनी की इनकम क्वार्टरली गिरी है और साल दर साल अगर देखेंगे तो भी गिरावट दिखेगी। सितंबर 21 से सितंबर 22 में एक साल के अंतर से देखिए साठ हज़ार छः सौ सत्तावन करोड़ के सामने गिर के आई है साठ हज़ार दो सौ छः करोड़ की। तो इनकम में कंपनी की गिरावट है। आगे देखना रहेगा प्रॉफिट कैसा है। तो ये देखिए 11 नंबर पॉइंट यहाँ दिखाया हुआ है, नेट प्रॉफिट और लॉस फॉर द पीरियड, जो कि देखेंगे एक्सपेंसेस टैक्सेस सब हटाने के बाद सतहत्तर सौ चौदह करोड़ के सामने इनकम बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हुई है, बारह सौ सत्तानवे करोड़ की गिर के आई है। और साल दर साल देखेंगे तो बारह हज़ार पाँच सौ सैंतालीस करोड़ के सामने भी बहुत ही ज़्यादा डिक्लाइन है, जो कि मात्र तेरह सौ करोड़ के आसपास की डिक्लाइन होकर आई है। आगे देखते हैं कंपनी का इतनी ज़्यादा इनकम मुनाफे में गिरावट का क्या रीज़न है। तो पीबीटी देखना पड़ेगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो कि इनकम में से एक्सपेंडिचर लेस करने के बाद निकलेगा, इस कॉलम में दिखाया हुआ है। यहाँ देखिए ग्यारह हज़ार सात सौ पिचासी करोड़ के सामने पच्चीस सौ बाईस करोड़ मात्र, जो कि लास्ट ईयर तेरह हज़ार चार सौ अट्ठारह करोड़ का था। अब देखिए इनकम इतनी ज़्यादा नहीं गिरी है, उसके बावजूद भी पीबीटी एनपीटी ज़्यादा गिरा है, क्योंकि यहाँ खर्चे देखिए इस कॉलम में बहुत ज़्यादा यहाँ बढ़कर आए हैं तिमाही आधार पे, और साल दर साल देखिए खर्चों में बढ़ोतरी बहुत ज़्यादा हुई है। ये मेन रीज़न है यहाँ डिक्लाइन का। तो नतीजे नो डाउट वीक ही आए हैं, मेटल कंपनी के सभी के लगभग नतीजे वीक ही पोस्ट किए जा रहे हैं। सवा छः साढ़े छः रुपये पर शेयर की ईपीएस के सामने मात्र सवा एक रुपये की ईपीएस करिए, जो कि करीब दस रुपये के आसपास की लास्ट ईयर थी, उसके सामने भयंकर डिक्लाइन है। अब देखिए बात की जाए अगर डेली चार्ट की, तो चार्ट काफ़ी ज़्यादा वीक देखने को मिल रहा है। स्टॉक का 105 पे फिलहाल के लिए एक हर्डल बन चुका है और 110 पे एक अल्टीमेट हर्डल है ही। 100 के अगर नीचे जाता है, 100 के लेवल को सस्टेन नहीं करेगा तो फर्दर स्टॉक आप 98 से 95 के लेवल तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो कमेंट को बताइएगा कैसे लगे नतीजे, क्या आपने टाटा स्टील को बाय कर रखा है। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।